समस्कार आज इस वक्त मौझूद है इस्टेडियन गूंग रोड बरेली में मुक्तेश एंडोस्कोपिक क्लिनिक पर और डाक्टर विपल कुमार को आप देख रहे होंगे बरेली की में करी 31 साल से लगातार सेवाय दे रहे हैं चिकिस्टा सेवा कर रहे हैं पबलिक की पड़ अब बिपल कुमार है इस नमस्कार दर्षिपों मेरा नाम डॉक्तर डुकुल कुमार है मैं सन एक्यानवे से जानी करिंपरी 1130 साल से बरेली में गैस्ट्रॉणोर्णोलेजी की सर्विसेस दे रहा हूं गैस्ट्रॉण्ट्रॉणोर्णी का मतर्ब पेट और लिवर से संबल पर दिख रोगों का इराज कंठा हूं है। मैं पहले शुरू के 78 साल केश्रता स्वधार में था, शन मिन्यान्दे से लेके 99 तक, उसके बाद मेरा अपना सेंटर है, मुक्तिश एंडोस्कोपी क्लिनिक के नाम से, में स्टेडियम रोट पर ही है, एक तनगर में हैं और तब से अब तक मैं हजारों लागों पेट के लिवर के सिरोसिस स्वफ पेशेंट के पेशेंट्स, गैस्टिक अलसर के, कैंसर के, इन सारे मरीजों को डाइग्नोसिस और ट्रीट्मेंट कर चुपा है। लगनो मेडिकल कॉलेज लगनो मेडिकल कॉलेज लगनो से सन 81 बेच का हूँ में, सन 81 में मैंने महां दाखिला लिया था, सन 86, 87 से 89 तक मेरी अमली मेडिसें हुई थी, उसके बाद मैं कुछ दिन के लिए, कुछ समय के लिए बत्रा हॉस्पिटल बिल्ली में सीनर रेजिडेंट रहा। फिर उसके बाद जब केशलता हस्पिटाल खुला, तो मैं केशलता हस्पिटाल में शुरू से ही चुड़ा हुआ था, सन 90 से. बेपुल कुमार, आप पेट, लीवर इन सब बीमारियों के लाज कर दे, खास तोर से पेट की और आज कल इन दरो पेट की दिक्कते ही ज्यादा बढ़ रही हैं, मरीज बहुत परिशान है, अपच हो रही है, डकार आ रही है, जलन मच रही है, नींद नहीं आ रही है, तव खानपान, जो फ्राइड फूड, फास्ट फूड, बाहर का खाना, ओटल का खाना, शादी बराद का फ्राइड फूड होता है, घर में भी जो लोग ज्यादा फ्राइड या फ्रैटी फूड, बिर्ज मसाले वाला ज्यादा खाना खाते हैं, उनको पेट की बिमारियों ज्य आपसी घर में किसी किसम का तनाव हो, नींद ना आती हो, तब ये बीमारी लंबी हो जाती है, वरना जो बहार का खाना खाते हैं, जो फ्राइट फूड खाते हैं, उनको कुछ दिनों के लिए परशानी होती है, अब जाती है, तो तीक टाव चलते रहते हैं. एल्कोहल बहुत बड़ी एक खराब चीज है जो कि धीरे धीरे 10-15 साल बाद लीवर को खराब कर देती है इसी तरह बहुत सरे infections हैं Hepatitis B, Hepatitis C, एक बैक्टिरिया होता है एच पैलोरी जो प्रेट में infection करके acidity करता है तो यह सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए हम लोग इंगे टेस्ट कराके पेशेंट का इगाज करते हैं अधिक तरहों को इसे अरामा जाता है बेसिक चीज लिए ध्यान रखने की है कि लाइफ स्टाइल अपना ठीक करना है दवाईयों के साथ साथ खान पान में सुधार मानसिक स्वास्त में सुधार यह भी उतना ही ज़रूरी है और चलना परणा एक्सराइस करना योगर करना यह भी से बहुत सबूरी चीज़ों ना बता है बहुत सी जगाए नलों में पानी, कुमों में पानी पीते हैं, क्या उससे उको दिक्कत हो सकती ही पेट को? जी हां, सारे इंफेक्शन जितने भी पेट में जाते हैं, सब खाने और पानी के माधिम से ही जाते हैं, बहुत सारे लोग जो बाहर ठेड़े खड़े जूस पीते हैं, उनको इंफेक्शन हो जाता है, जो लोग उन्ट्रीटेट वाटर ले रहे हैं, यानि लोग घरों में यानिफेक्शन जाते ही हैं, तरस्चों को क्या सजेशन देना चाहेंगे, कि पेठ की बीमारियों से ग्रेसित माउं, पेट की अधिक्त वीमारियां मैंने देखा है कि महिलाओं को ज्यादा उती है, अग्याओं को इसलिए ज्यादा होती है, तो गर में रहती है, उनका निक तीसरी बात मैलाओं को चटपड़ा ज्यादा पसंद है, तो वो ही देग, मिर्च मसाला, अचार, पापड़ यह सारी चीज़े ज्यादा खाने के तोशच में रहते हैं, बहुत सारे नहीं भी बढ़ते हैं, लिगी कुछ लोग कटते हैं, तो इन चीजों से बचके रहना चाह जाता हूं कि प्रोसेस्ट फूड बाहर का खाना मत खाओ, मैं खुद में खाता बाहर का खाना गई का, अब तो पिछले ती-चार साल से, वर्ड हेल्फ और्ग अपना एक स्लोगन लेग दिया है, कि डोंट इट क्रैप, क्रैप का मतलब जितना भी प्रोसेस्ट फूड है, इतना भी फास्ट फूर है, ये सब क्रैप कि शेणे में आता है, इसको नाथ आए ये डवलु एचो की गाइडलाइन में आता है, इसके अलाबा मेल्स में, मेल्स में जो ट्रैवलिंग मेल्स हैं, जो इतो अधर जाते आते रहते हैं लोग, उनको जो गोटल का खाना खाना है, ड्रैवर लोग हैं, होटल का खाते हैं, उन लोगो पेट की प्रावल्म हो जाती है, तो उनको उसे बचना चाहिए, जितने भी सब्जियां होती है, उसमें गीते प्रिशमसाला जादा होता है होटल में, तो उनसे बचना चाहिए, नहीं रोटी, इस तरह किसी चीज़े खाले ने चाहिए, तीसरी बात जो मेल्स में खास बात है, वो है एलकोहल, स्मोकिंग, सब जर्जगे नुबसान पहुचा आता है, एलकोहल भी एसलिटी करता है, पेट में अलसर करता है, साथ में लिवर भी खराब करता है, बहुत सारे लोग आपने देख को जिनकों गॉल तो पेट की या शरीर की हर पीमारी से बचाओ के लिए अगर व्यक्ति हल्का खाना काएगा, साफसुत्रा खाना काएगा, तो उसको प्रॉब्लम्स कम होती हैं, यही सजिशन है